हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे English NCERT class 4th का chapter the scholar's mother tongue. A learned pandit once visited the court of Akbar. एक बार की बात है, एक बहुत ही होशियार और पढ़ा लिखा पंडित था जिसने अकबर की कोर्ट में विजिट किया था, मतलब वो अब, अ, अकबर के दरबार में आया था। He told the king and his courtiers that he had mastery over many different languages. और उसने अकबर को और वहाँ के जो कोर्टियर्स मतलब दरबारी थे उन सबको बताया कि उसको बहुत सारी लैंग्वेजेस मतलब भाषाएँ आती हैं। The pandit could speak many languages fluently. और जो पंडित था वो बहुत सारी भाषाएँ बहुत ही आराम से बोल सकता था। फ्लुएंटली बोलना मतलब बहुत ही आराम से बोल लेना। He was so fluent that no one could find out what his mother tongue was. वो इतना ज़्यादा आराम से सारी की सारी भाषाओं को बोल लिया करता था तो किसी को समझ ही नहीं आता था कि उसकी मदर टंग मतलब उसकी मातृभाषा कौन सी है। He challenged everybody at the court to name his mother tongue. और उसने क्या किया, सारे लोगों को चैलेंज कर दिया जो भी दरबारी थे उनको कि वो उसकी मदर टंग का पता लगाएं। When everyone failed, the challenge was taken up by Birbal. और जब सभी लोग फेल हो गए, कोई भी उसकी मदर टंग का पता नहीं लगा पाया, तो ये चैलेंज था मदर टंग का पता लगाने का, ये लिया बीरबल ने। That night, Birbal went quietly to the pandit's room when he was asleep. तो क्या हुआ, उस रात बीरबल गया पंडित के रूम में, पंडित के कमरे में, जब वो चुपचाप से सोया हुआ था। He whispered into the pandit's ear and tickled it with the feather. और उसने पंडित के कान में कुछ फुसफुसाया और उसको एक फेदर मतलब एक पंख से उसको गुदगुदी की। विस्पर का मतलब होता है फुसफुसाना और फेदर का मतलब होता है पंख, ट्रिकल का मतलब होता है गुदगुदी करना। The pandit, half awake, cried out suddenly and shouted out, shouted out words in his mother tongue. और पंडित जो था वो आधा अधूरा सा जग गया और चिल्लाया कुछ शब्द ऐसे जो कि उसकी मातृभाषा के थे। Birbal came to the court the next day and told everyone that Pandit's mother tongue was Telugu. और बीरबल नेक्स्ट डे कोर्ट में आया और उसने सबको बता दिया कि जो पंडित है उसकी जो मदर टंग है, मातृभाषा है, वो तेलुगु है। The pandit was surprised and accepted the truth. पंडित जो था वो तो बड़ा हैरान परेशान हो गया, आश्चर्यचकित हो गया कि इसको कैसे पता लगा। The king asked then Birbal, how did you find the truth? तो फिर उसके बाद जो राजा थे उन्होंने बीरबल से पूछा कि तुम्हें सच का पता कैसे लगा। बीरबल ने बताया, in times of difficulty a person speaks only in his mother tongue. उसने उसको बताया राजा को कि जब भी कोई इंसान बहुत ज़्यादा मुश्किल या परेशानी में होता है तो वो हमेशा अपनी मातृभाषा में ही बोलता है। He also told the king how he had gone to the pandit's room at night to find out the truth. और उसने राजा को ये भी बताया कि वो किस तरीके से रात में गया था पंडित के कमरे में सच्चाई का पता लगाने के लिए।
तो हो गया हमारा चैप्टर कंप्लीट। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.